Current affairs मतलब MJT education.
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। साथियों, आज है 5 अक्टूबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 5 अक्टूबर 2024 के most important daily current affair के क्वेश्चंस के बारे में। लेकिन हमेशा की तरह एक बार फिर से कल का रिवीजन करेंगे एक मिनट में, फिर आगे बढ़ेंगे आज की तरफ। कल हम लोगों ने पढ़ा था विश्व शाकाहारी दिवस 1 अक्टूबर को मनाया जाता है। कल मैंने आपको बताया था ये भी कि वेजिटेरियन डे और वीगन डे दोनों अलग-अलग होता है। वीगन डे मनाया जाता है 1 नवंबर को और शाकाहारी जागरूकता माह अक्टूबर माह को मनाया जाएगा। 26वीं जल ऊर्जा प्रौद्योगिकी और पर्यावरण प्रदर्शनी यानी वीटेक्स, इस पर अभी समिट शुरू हुआ दुबई में 1 से 3 अक्टूबर तक। और यूएन के महासचिव एंटोनियो गुटरेस को अपने देश में घुसने से रोक दिया इजराइल ने। इसके अलावा 2025 में पहला खो खो विश्व कप होगा और उसकी मेजबानी भारत करेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने अभी असम में दोस्तों तीन बा-, चार बायोगैस यूनिट का उद्घाटन किया है। अक्टूबर 2024 में भारतीय समाचार पत्र सोसाइटी के नए अध्यक्ष बन गए हैं एम बी श्रेयम्स कुमार। इसके अलावा कल हम लोगों ने पढ़ा था नीति आयोग की महिला उद्यमिता प्लेटफॉर्म चैप्टर पाने वाला पहला राज्य तेलंगाना बना। 24 और 25 अक्टूबर 2024 को centre for land warfare studies Chanakya रक्षा वार्ता भारतीय सेना आयोजित करेगी। इटली ने मिडिल ईस्ट में चल रहे विवाद को लेकर के जी सेवन की इमरजेंसी मीटिंग बुलाई। पीके गुप्ता दोस्तों ये उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक के बन गए नए अध्यक्ष। ये टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चन थे जिनका आपने रिवीजन किया है। हम लोगों ने कल इसको पढ़ा था डिटेल से। अब आज की करंट अफेयर हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे, लेकिन कल की जो वीडियो थी उसकी क्विज पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाएगी MJT App पर, आप यहाँ पर प्राप्त कर सकते हो बिल्कुल फ्री में, कोई आपको चार्जेस इसके लिए नहीं देने हैं। आगे देखते हैं अब पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, हाल ही में सड़क सुरक्षा पखवाड़ा कब से कब तक मनाया गया? तो सड़क सुरक्षा पखवाड़ा जो है ये 2 अक्टूबर से 16 अक्टूबर तक मनाया जा रहा है। सड़क सुरक्षा पखवाड़ा, पखवाड़ा मतलब क्या होता है? पखवाड़ा मतलब होता है फोरनाइट। फोरनाइट मतलब जैसे देखिए क्या होता है ना कि चंद्रमा की स्थितियां बदलती हैं, इसके अनुसार 15 दिन आपका उजाला वाला रात रहता है और 15 दिन अंधेरा वाली रात रहती है। मतलब चंद्रमा जो होता है पहले फुल पर रहता है मान लो पूर्णिमा को, फिर धीरे धीरे घटते घटते अमावस्या आती है जब चंद्रमा गायब हो जाता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते फिर फुल पर आता है चंद्रमा, है ना। तो ये एक पखवाड़ा होता है। सप्ताह 7 दिन का, पखवाड़ा 15 दिन का और महीना आठ, अम, 30 दिन का, चंद्रमास 28 दिन का, दिन एक दिन का, है ना, 24 घंटे का। तो ये सब चीजें हैं, छोटी मोटी मगर मोटी बातें हैं, इसको याद रखना। चलिए, तो यहाँ सड़क सुरक्षा पखवाड़ा मनाया जा रहा है, मतलब अगले 15 दिनों तक 2 अक्टूबर से लेकर 16 अक्टूबर तक के बीच में सड़क की सेफ्टी को लेकर, रोड की सेफ्टी को लेकर अवेयरनेस फैलाई जाएगी। अब इस अवेयरनेस के दौरान किसी को किसी के बीच अवेयरनेस फैलाई जाएगी, तो ऑटो ड्राइवर हो गया, ऑटो टैक्सी वाला, ई रिक्शा वाला हो गया, या वाहन चलाते समय जो व्यक्ति होते हैं उनको ड्राइविंग सीट का, अ, सीट बेल्ट का यूज करना है, इसके लिए अवेयरनेस फैलाना।
दारू पी करके, नशे में रह करके आप गाड़ी न चलाओ, ये बताना, ओवरलोडिंग से बचो, ज्यादा लोडिंग न करो, यातायात नियमों का पालन करो, इस सब के प्रति अवेयरनेस फैलाई जाएगी इस पूरे पखवाड़े में, ठीक है। ऐसे ही सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया जाता है। राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह दोस्तों जनवरी महीने में मनाया जाता है, ग्यारह जनवरी से सत्रह जनवरी के बीच में। याद रखना दोनों चीज इंपॉर्टेंट है। अब ये तो महत्वपूर्ण दिवस रहे अक्टूबर मंथ के, कल हम लोगों ने रिवीजन किया था, तो आज आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति के नए सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आरबीआई की मौद्रिक पॉलिसी कमेटी जो है ना, इसमें तीन नए सदस्य नियुक्त किए गए हैं। ये तीन नए सदस्य में प्रोफेसर राम सिंह, सौगत भट्टाचार्य और डॉक्टर नागेश कुमार हैं। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इससे पहले मैं आगे कुछ बताऊं, आप एमपीसी के बारे में समझ लो। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ये होती क्या है? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी एक ऐसी कमेटी है, एक ऐसी समिति है दोस्तों, जो देश भर में मॉनेटरी रेट्स डिसाइड करती हैं। जैसे आप सुनते हो ना, repo rate, reverse repo rate, bank rate, SLR, बहुत सारी चीजें होती हैं, सीआरआर, कैश रिजर्व रेशियो, इन सब की इन सब का डिसीजन जो है इसी एमपीसी के द्वारा लिया जाता है। एमपीसी छह सदस्यों वाली एक कमेटी होती है, इसमें छह सदस्य होते हैं। अब इन छह सदस्य में तीन सदस्य जो होते हैं वो आरबीआई के होते हैं और तीन सदस्य होते हैं ये गवर्नमेंट के होते हैं, सरकार के होते हैं, है ना। तो तीन सदस्य आरबीआई से रहेंगे, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, तीन रहेंगे गवर्नमेंट की तरफ से। जब भी एमपीसी की बैठक होती है तो डिसीजन आता है, मैं अक्सर बताता भी रहता हूं कि नौवीं बार अनचेंज रहा है रेपो रेट, मतलब रेपो रेट में कोई परिवर्तन नहीं किया गया। एमपीसी की अभी बैठक हुई हाल ही में। तो ये सब जब बैठक होती है तो अध्यक्षता कौन करता है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो ध्यान रखना, एमपीसी की जब भी बैठक होगी तो इसकी अध्यक्षता आरबीआई के गवर्नर करेंगे, ठीक है ना। अध्यक्षता जो होगा ये आरबीआई के गवर्नर करते हैं और गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास जी हैं, ठीक है। तो अभी तीन मेंबर्स की इसमें नियुक्ति अभी की गई है, प्रोफेसर राम सिंह और ये। तो अब देखो, ये भारतीय रिजर्व बैंक के अधिनियम 1934 में संशोधन किया गया है 2016 में, और लास्ट वाला संशोधन 2016 में किया गया था, उसके बाद से ये चल रहा था। फिर 29 सितंबर 2016 को आरबीआई की पहली मौद्रिक समिति की गठन किया गया था। छह सदस्य होते हैं, तीन आरबीआई तीन सरकार के, बताया मैंने। एमपीसी की बैठक की अध्यक्षता आरबीआई के गवर्नर करते हैं। ये सब लाइन मैंने लिख दी है, जो भी मैंने आपको समझाया, इसलिए लिखा है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो एमपीसी जो है इसका शुरुआत में गठन कब किया गया, तो ये अधिसूचित किया गया 2016 में। ये पूछा जा सकता है, अभी तक नहीं पूछा गया लेकिन हो सकता है पूछ लिया जाए। आरबीआई में ये कितने सदस्य होते हैं ये पूछा जा चुका है। ये वाला तो बहुत बार पूछा गया है, ये वाला तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि एमपीसी की अध्यक्षता कौन करता है। आरबीआई पर आते हैं। आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, बैंकों का बैंक है, यानी जितनी बैंकें होती हैं वो अपनी बैंकिंग आरबीआई से करती हैं, ठीक है ना।
और आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 को हुई थी। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। पहले वाले गवर्नर थे ओसबार्न स्मिथ। इसके बाद आगे चल करके इसको नेशनलाइज किया गया बैंक को एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। लिखते चलो, लिखते चलो या फिर रोजाना रेगुलर हो जाओ। रोजाना रेगुलर रहोगे तो ये सारी चीजें आपको भी याद हो जाएंगी बिल्कुल। तो पहले गवर्नर थे ओसबार्न स्मिथ, पहले भारतीय गवर्नर हुए सी टी देशमुख, ठीक है। अभी 25वें नंबर के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। इनके टाइम पर 2000 की नोट आई और 2000 की नोट गई। इनसे पहले थे उर्जित आर पटेल, 24वें गवर्नर। उनके टाइम पर 1000 और 500 की नोटें बंद की गई। कब? 8 नवंबर 2016 को। इसके बाद तेईसवें गवर्नर कौन थे? रघुराम राजन। चलिए अगला देखते हैं। आईसीसी टेस्ट सीरीज की रैंकिंग में दुनिया के नंबर वन बॉलर कौन बन गए? तो आईसीसी टेस्ट सीरीज की अभी आ, मतलब टेस्ट की नई रैंकिंग आई, टेस्ट की नई रैंकिंग आई टेस्ट फॉर्मेट में। इसमें नवीनतम रैंकिंग में टॉप पर पहुंच गए हैं जसप्रीत बुमराह, भारतीय हैं। और जसप्रीत बुमराह वन आए हैं और किसको पीछे करके? भारत के ही एक दिग्गज बॉलर आर अश्विन को पीछे करके। आर अश्विन इनसे पीछे हैं, दूसरे पर है, मतलब पहला दूसरा पायदान भारत का कब्जा। और रविंद्र जडेजा जो हैं ये भी टॉप टेन में है, छठे पोजीशन पर है। तो ये बड़ी अच्छी स्थिति चल रही है बॉलिंग में, खास करके टेस्ट में भारत की। आईसीसी की ये रैंकिंग में तीन भारतीय देखिए टॉप सिक्स में है। फिलहाल आईसीसी ने जसप्रीत बुमराह को इसलिए हासिल किया क्योंकि जसप्रीत बुमराह इस सीजन में सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं। अभी तक जितने भी मैच हुए हैं टोटल अड़तीस विकेट ले चुके हैं सितंबर महीने तक। अभी बांग्लादेश से मैच हो रहा था, बांग्लादेश से सीरीज चल रही थी, भारत ने दो जीरो से हराया। अच्छा, एक बार फिर से रिकॉल करते हैं फटाफट से। इस बांग्लादेश सीरीज के बाद तीन क्वेश्चन महत्वपूर्ण निकल करके आए हुए थे, अभी एक चौथा हो गया। तीन क्वेश्चन में क्या क्या थे? एक तो विराट कोहली ने सत्ताईस हजार रन पूरा किया और सबसे तेज सत्ताईस हजार रन पूरा करने वाले खिलाड़ी बने दुनिया के। दूसरा मैंने बताया आपको कि दूसरे सबसे तेज बॉल ऑलराउंडर बन गए रविंद्र जडेजा, जिन्होंने 300 विकेट और 3000 प्लस रन बनाए हों। भारत में संयुक्त, भारत में टोटल तीसरे और दूसरे सबसे तेज हैं दुनिया के। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन मैंने बताया था आपको, man of the series R Ashwin बने थे और भारत लगातार अठारहवीं सीरीज जीता घरेलू टेस्ट में भारत में, ठीक है ना। तो ये सब क्वेश्चन याद रखना क्रिकेट से। फिलहाल जीएस सफलता बैच के बारे में मैंने कल भी आपको ऑफर बताया था कि भाई दो दिनों के लिए मात्र दो सौ निन्यानवे में किया गया है। जीएस सफलता बैच जिन जिन लोगों ने नहीं ज्वाइन किया है, अगर ज्वाइन करना चाहते हो, जीएस में आप संपूर्ण कवरेज चाहते हो तो आप ये बैच ले सकते हो, मोस्ट प्रीमियम बैच। अपना सबसे महंगा बैच होता था और सबसे कम दाम पर किया गया है इसी नवरात्रि दुर्गा ऑफर के तहत। जिनको जिनको लेना है भाई ले लो, है ना। और हाँ देखो, ये जो ऑफर लाए जाते हैं ना, ये उन गरीब स्टूडेंट्स के लिए होते हैं जो उतना अफोर्ड नहीं कर पाते, उनके लिए। जो सक्षम है यार पूरा कर दो, गुरु दक्षिणा ही समझ करके पूरा कर दिया करो, उस पर कूपन कोड ना लगाया करो, है ना। जो सक्षम हो वो लोग क्यों रिक्वेस्ट करते हैं। जैसे बहुत सारे लोग अभी हम देखते हैं जो ऑलरेडी जॉब में हैं, मतलब वो एक जॉब कर रहे हैं लेकिन प्रमोशन चाहते हैं या फिर किसी और विभाग में अपना जाना चाहते हैं, आगे का सोच रहे हैं, वो लोग भी डिस्काउंट मांगते हैं तो बड़ा बुरा लगता है कि भाई यार तुम काहे मांग रहे हो। जो स्टूडेंट हैं जिनके पास कोई रोजगार नहीं वो डिस्काउंट मांगे, स्पेशल छूट मांगे तब तो चलता है, ठीक है, लेकिन जो जॉब में हो उनको तो नहीं करना चाहिए ऐसा। चलिए फिलहाल ये सभी बैचेस पर अभी डिस्काउंट ऑफर चल रहे हैं। कूपन कोड सेम है, DURGA यूज करना है, D U R G A, DURGA coupon code use करने पर आपको ऑफर मिलेगा MJT App पर, वन एंड ओनली प्लेटफॉर्म। अगला, चक्रवाती तूफान क्रोथोन, क्रेथोन, इन्होंने अभी तबाही मचाई है चक्रवाती तूफान ने। ये कहां पर आया हुआ है? तो ये टाइफून आया हुआ है दोस्तों ताइवान में। देखो मैंने आपको बताया था ना कि चीन के साइड में अगर कोई आएगा तूफान तो उसे ये लोग टाइफून, टाइफून कहते हैं। जापान हुआ, चीन हुआ, फिलीपींस हुआ, ताइवान हुआ, इन सब एरिया में अगर कोई आता है चक्रवाती तूफान तो उसे टाइफून कहते हैं। यही अगर अमेरिका के सेक्टर में आता है कोई, मैक्सिको हुआ, अमेरिका हुआ, उन रीजन में, तब वहां पर हैरिकेन कहते हैं। और अगर भारत के साइड में कोई आता है, जैसे अरब सागर से उठ रहा हो, बंगाल की खाड़ी से उठ रहा हो, हिंद महासागर से तो बहुत कम ही उठता है, तो यहाँ पर कहते हैं साइक्लोन, ठीक है ना, या तूफान, बवंडर, चक्रवात। अगला, तो यहाँ पर अभी ये टाइफून आया और कहा जा रहा है ना कि सैंतालीस साल बाद ये सबसे बड़ा तूफान आ रहा है ये ताइवान में। ताइवान में इससे पहले इतनी तीव्रता का 1977 में आया था तूफान। तो तूफान क्रेथॉन है इसका नाम, तूफान क्रेथॉन। अब पिछले दिनों में भी बहुत सारे तूफान आए हैं, इनको हम लोग जानेंगे, लेकिन पहले ताइवान की लोकेशन देख लो। तो जैसे मैप में देखोगे ये रहा अपना प्यारा भारत, यहां से आप चाइना छोड़ोगे, चाइना के बगल में ही ताइवान एक छोटा सा देश मिल जाएगा, ताइवान। ताइपेई इसकी राजधानी है और चाइना तो कहता है ये चीनी ताइपे है, ठीक है। तो ताइवान जो है चाइना से संघर्ष कर ही रहा है, मतलब कि कब अटैक कर दे चाइना कुछ तथा नहीं है। फिलहाल ताइवान आज के टाइम पर अस्सी, एट्टी परसेंट सेमीकंडक्टर का एक्सपोर्टेशन करता है दुनिया में। और अभी ताइवान की ही कंपनी थी ना वो पेजर वाली, ठीक है, गोल्ड, अपोलो गोल्ड, जिसने बनाए थे हिजबुल्लाह वाला जो हुआ था केस अभी। यहाँ पर कुछ और तूफान आए हैं, रिवीजन करेंगे। टाइफून खानून और केथान दोनों आए ताइवान में, यहाँ दो तूफान है, एक में मर्ज कर दिया गया। हैरिकान हेलेन, हैरिकेन हेलेन आया अमेरिका में, टाइफून बेबिंका आया चीन में, टाइफून यागी आया वियतनाम में। देखो यहाँ सब टाइफून टाइफून नाम से है। चक्रवात अपने यहाँ असना आया गुजरात में कच्छ के तट पर, टाइफून सानशान आया जापान में, तूफान एम्पिल ये भी टाइफून कर दो, टाइफून एम्पिल ये आया जापान में, टाइफून गेमी चीन में, ठीक है। ये भी हाल फिलहाल आए तूफान है इसी साल के सब। अगला, हाल ही में जारी शहरी शासन सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? शहरी शासन सूचकांक अभी जारी किया गया, इसमें टॉप पर है केरल, केरला टॉप पर है। और इसको किसने जारी किया है? देखो इसको एक स्टडी में बताया गया है जो प्रज्ञा फाउंडेशन ने करी है। इन्होंने कहा कि हम दो साल से रिसर्च कर रहे हैं और उसके बाद ये नतीजे पर पहुंचे हैं कि शहरी शासन प्रशासन सूचकांक में केरल टॉप पर आया हुआ है, दूसरे पर ओडिशा रहा है, ठीक है। यहाँ पर केरल को इन्होंने बताया कि 100 में से उनसठ दशमलव तीन एक अंक प्राप्त किए और उड़ीसा पचपन दशमलव एक जीरो अंक प्राप्त किए और दूसरे स्थान पर हैं।
इसमें हालांकि वित्तीय सशक्तिकरण के मामले को नहीं इंक्लूड किया गया, फाइनेंस नहीं देखा गया, राज्य शहरी शासन देखा गया है, ठीक है। केरल की अगर बात करें, केरल आपको यहाँ पर दिख जाएगा सबसे दक्षिण में। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम, पिनराई विजयन सीपीआईएम पार्टी से यहाँ के सीएम, गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान जी। केरल अपना बॉर्डर दो राज्यों से शेयर करता है, तमिलनाडु और कर्नाटका से। यहाँ पर इडुक्की नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है, बहुत पूछा जाता है। इसके अलावा पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है, पलक्कड़ दर्रा है, थामा सरूरी दर्रा है, कथकली और मोहिनीअट्टम दो शास्त्रीय नृत्य हैं। कौन से नृत्य हैं ये? शास्त्रीय नृत्य हैं। और बैच में मैंने आपको पढ़ाया ना, शास्त्रीय नृत्य लोक नृत्य, इनमें अंतर क्या है, दोनों की अलग अलग क्लास ली गई आपकी। कालीअट्टम भी मनाया जाता है। चौदह जिले हैं, विधानसभा में 140, लोकसभा में 20 और राज्यसभा में 9 सीट जाती है। अगला, पीएम मोदी ने धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान कहां शुरू किया? धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान ये पीएम मोदी के द्वारा शुरू किया गया दोस्तों झारखंड में। अब झारखंड की बारी है ना, हरियाणा जम्मू कश्मीर हो गया, चुनाव वहां पर हो गया, अब झारखंड पर कूच करेंगे सब लोग। सभी नेता की नजर अब झारखंड पर रहेगी, अब वहां अगला चुनाव है। इसके बाद महाराष्ट्र पर रहेगी नजर। फिलहाल यहाँ पर पीएम मोदी ने लॉन्च किया धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान। झारखंड में पांच लाख करोड़ का पीपुल को ये बेनिफिट मिलने की बात की जा रही है। गांधी जयंती दो अक्टूबर को यहाँ पर किया गया हजारीबाग झारखंड में। कभी कभी स्थिति पूछ ली जाती लोकेशन, तो हजारीबाग याद रखना। याद रखना झारखंड की ही राजधानी रांची में 2018 में 23 सितंबर को आयुष्मान भारत योजना का उद्घाटन किया था पीएम मोदी ने। ये दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है आयुष्मान भारत योजना, जिसे हम लोग प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से भी जानते हैं। खैर यहाँ पर आते हैं, टोटल इस पर खर्च किया जाएगा उन्यासी हजार एक सौ छप्पन करोड़ रुपए, जिसमें केंद्र खर्च करेगी छप्पन हजार तीन सौ तैंतीस और राज्य सरकार खर्च करेगी बाईस हजार आठ सौ तेईस करोड़। पच्चीस पहलों के माध्यम से आदिवासी क्षेत्रों में सामाजिक बुनियादी ढांचे, स्वास्थ्य, शिक्षा, आजीविका, ये सब बढ़ेंगे। सत्रह भारतीय मंत्रालय इसमें इंक्लूड होंगे। तो इससे तिरसठ हजार आठ सौ तिरालीस गांव और पांच सौ उनचास जिले कवर होंगे इस योजना से। झारखंड के बारे में देखो, झारखंड यहाँ पर है। अच्छा, मैंने अभी आपको बताया था झारखंड की जो रांची है राजधानी, ये कर्क रेखा पर स्थित है। भूलना मत दोस्ती, ये बहुत पूछा जाता है और भूल जाओगे और गलती करके चले आओगे तो फिर मुझे बुरा लगेगा, है ना, पूछा गया और कर नहीं पाए तो। हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा से यहाँ के सीएम है, संतोष कुमार गंगवार यहाँ के गवर्नर हैं। बेतला नेशनल पार्क, पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य और हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान है। देखो हजारीबाग यहाँ पर जिसका उद्घाटन किया गया। संथाल, झूमर, पाइका, फगुआ, छऊ, भजा, सरहुल ये प्रमुख लोक नृत्य हैं। अगला, नाटो ने नाटो के महासचिव का पद ग्रहण किसने किया गया? अच्छा, झारखंड अट्ठाईसवां राज्य बना था भारत का ना, तेलंगाना से पहले। नाटो के महासचिव का पद किसने ग्रहण किया? तो नाटो के नए महासचिव बन गए मार्क रूटे। हालांकि जब जून में इनकी नियुक्ति की घोषणा हुई थी तब भी मैंने क्वेश्चन कवर कराया था, लेकिन अब पद ग्रहण किए हैं एक अक्टूबर को, तो इसलिए फिर से रिकॉल कर लो, अब अपना ये पद संभाल चुके हैं मार्क रूटे।
मार्क रूटे ये दिख रहे हैं आपको, ये दोस्तों एक यूरोपीय देश है जिसे डच देश, डच कंट्री कहते हैं हम लोग, नीदरलैंड, उसके प्रधानमंत्री थे। इससे पहले प्रधानमंत्री रह चुके हैं और अभी यहाँ पर नाटो के महासचिव होंगे। नाटो मतलब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उत्तर अटलांटिक संधि संगठन। तो ये 32 देशों का एक सैन्य संगठन है, सैन्य संगठन है, ध्यान रखना। बाकी संगठन जो होते हैं वो अदर पर्पज के लिए होते हैं, लेकिन ये सैन्य संगठन है सैन्य ताकत के लिए। इसमें आज 32 सदस्य हो चुके हैं। बत्तीसवां देश कौन सा है पूछा जाएगा तो आप बताना स्वीडन। स्वीडन जो है ये बत्तीसवां है। इकतीसवां पूछेगा तो कौन बताओगे आप? इकतीसवां पूछेगा तो आप बताओगे फिनलैंड। क्या फिनलैंड पूछोगे, बताओगे, ठीक है। अध्यक्ष मार्क रूटे उन्नीस सौ उनचास में 12 सदस्य देश मिलकर स्थापित किए थे, आज 32 पहुंच गए हैं। हेडक्वार्टर इसका बेल्जियम में ब्रुसेल्स में है। अगला, हाल ही में किस राज्य में कैटफिश की नई प्रजाति एक्सोस्टोमा सेंटियोनोए की खोज की गई? एक्सोस्टोमा सेंटिनोए, इसकी खोज की गई दोस्तों अभी नागालैंड में। ये कैटफिश की नई प्रजाति है, न्यू कैटफिश स्पीसीज जो है ये डिस्कवर की गई है नागालैंड में, और ये दुजुलके रिवर में या जिसे जुलुके रिवर पढ़ते हैं उसमें है। जुलुके रिवर जो है बराक नदी का हिस्सा है, बराक नदी रिवर सिस्टम जो है उसी का हिस्सा है जुलुके नदी, वहीं पर ये प्रजाति पाई गई है, ठीक है जी। इस जो ये जो होलोटाइप है मछली की, इसकी लंबाई जो है 75.88 मिलीमीटर होती है और ये Z S I F F nine eight seven one के रूप में सूचीबद्ध है। ज्यादा इस पर डीप मत जाना, ठीक है, साइंस वालों के लिए है वो। वैज्ञानिक नाम ध्यान रखना एक्सोटोमा सेंटियोनोए, जिसका नाम मैंने अभी आपको बताया। ये एनीमिया वर्ग में आती है और एक्नोस्पेटिजिया के आती है और साथ ही साथ संघ के अंतर्गत सिसोरिडे फैमिली में हिस्सा है ये मछली, इसका वर्गीकरण जगत है ये। नागालैंड की बात करें तो नागालैंड आपको मैप में यहाँ पर दिख जाएगा, कोहिमा इसकी राजधानी होती है। नागालैंड अपना बॉर्डर असम से, अरुणाचल प्रदेश से और नीचे मणिपुर से शेयर करता है। नेफ्यू रियो यहाँ के सीएम है, गवर्नर है ला गणेशन। सिलोई झील, जुडू झील प्रमुख झीलें हैं। फकीम वन्यजीव अभयारण्य कई बार पूछा गया है और नाटंगी नेशनल पार्क भी पूछा जाता है, याद रखना दोनों। इसके अलावा रेंगमा और जलियांग यहाँ प्रमुख लोक नृत्य हैं। सोलह जिले हैं, विधानसभा में साठ सीटें, लोकसभा में एक और राज्यसभा में एक सीट यहाँ से जाती है। अगला, हाल ही में नेहरू ट्रॉफी बोट रेस, इसका सत्रहवां संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? भाई साहब इसका मैं एक्सप्लेनेशन अभी लिख रहा था तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि सेकंड क्या लिखें। माइक्रो सेकंड में, माइक्रो सेकंड में पता लगा है कि कौन विनर हुआ है, और बाकी के जो विजेता थे ना वो भी एक सेकंड के ही अंतर अंतर में सब लोग निपट गए। मतलब इतना टफ कंपटीशन, सोच रहे हो आप। नेहरू ट्रॉफी बोट रेस बहुत फेमस रेस होती है केरल में, सत्तरवां इसका संस्करण है, बहुत पुरानी ये प्रतियोगिता है, केरल में आयोजित की जाती है। और कुछ इस प्रकार से आपने साउथ की मूवी वगैरह में भी देखा होगा कभी ऐसे रेस।
इतना टफ कंपटीशन था कि आप सोचो माइक्रो सेकंड में दशमलव ज़ीरो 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 वन सेकंड के अंतर से पता चला है कि विनर कौन है। कैसे कैलकुलेशन किए होंगे भगवान जाने। और बाकी के जो हैं वो एक सेकंड के अंतर्गत बाकी की उन्नीस जो टीमें थी सब हो गई इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर देखो पल्लथुरुथी बोट क्लब जो है पीबीसी, ये करिचल चुंदन, इसके करिकल कल्चर चुंदन जो है जो मेन ड्राइवर होते हैं, ये वीयापुरम चुंदन को पछाड़कर सत्तरवीं नेशनल बोट रेस जीत लिए हैं माइक्रो सेकंड के अंतर से। तो पल्लथुरुपी बोट क्लब के करिचल चुंदन ने जीती है। किसने? करिचल चुंदन ने जीती है। ये पीबीसी की लगातार पांचवी जीत है। और करिचल चुंदर की अगर बात करें तो ये ऐतिहासिक सोलहवीं जीत है, मतलब इससे पहले जिस क्लब से खेलते थे उसमें भी ये विनर ही रहा करते थे। तो करिचल चुंदन का नाम याद रखना, ठीक है जी। केरल में होती है नेहरू ट्रॉफी बोट रेस, बहुत फेमस होती है रेस, ये बात ध्यान रखना। अगला, हाल ही में बिहार में प्रशांत किशोर ने किस नाम से अपनी नई पार्टी का गठन किया? तो दोस्तों अभी बिहार में एक नई पार्टी का गठन किया है प्रशांत किशोर ने। पूर्व पूर्व राजनीति विशेषज्ञ रह चुके हैं और इनके बहुत सारी उपलब्धियां हैं, जैसे कि 2014 में पीएम मोदी के ये राजनीतिक सलाहकार थे, फिर उसके बाद 2015 में शायद नीतीश कुमार के थे, इसके बाद पश्चिम बंगाल में ममता दीदी को एक बार जिताए थे। मतलब इनका अगर जा करके वो देखोगे पोर्टफोलियो, ऐसी कुछ उपलब्धियां ये बताते हैं। तो राजनीति विशेषज्ञ हैं, लेकिन अभी तक कभी खुद से चुनाव नहीं लड़े थे। इन्होंने कहा कि बिहार में हम अपनी पार्टी बनाएंगे और उसके बाद बिहार में ये राजनीति में आएंगे। तो राजनीतिक रूप में ऑफिशियल एंट्री ये मार चुके हैं और इनकी पार्टी का नाम है जन सुराज पार्टी। जन सुराज पार्टी, ठीक है ना, प्रशांत किशोर की नई पार्टी है ये जन सुराज, और ये पॉलिटिकल पार्टी के रूप में अब आ चुके हैं। इससे पहले ये जन सुराज यात्रा किए थे और पूरे बिहार में भ्रमण किए थे। तो 2 अक्टूबर यानी महात्मा गांधी जी की जयंती पर इन्होंने शुरुआत की है। इन्होंने पार्टी का अध्यक्ष बनाया है मनोज भारती को। किसे? मनोज भारती को। अब ये तो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उतनी नहीं थी जितनी अब वाली इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होगी। क्या होगी? भारत में नेशनल पार्टी का दर्जा केवल छह पार्टियों को मिला है। कितनी को? छह को। उन छह का नाम आपको याद रखना है। एक भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, एक इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कांग्रेस, और एक मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी यानी एमसीपी, एक बहुजन समाज पार्टी यानी कि बीएसपी, एक नेशनल पीपुल्स पार्टी यानी एनपीपी, और एक आम आदमी पार्टी यानी एएपी। ये आम आदमी पार्टी सबसे लेटेस्ट वाली है जिसको ये दर्जा मिला हुआ है। नेशनल पार्टी का दर्जा कैसे मिलता है, क्या इसके लिए योग्यताएं होती हैं, क्या कुछ करना पड़ता है, कितने राज्यों में सीट लानी पड़ती है, इस सब पर मैंने वीडियो बना रखी है। आप नेशनल पार्टी का दर्जा कैसे मिलता है MJT education आगे लिख करके सर्च करना, यूट्यूब पर मिल जाएगी तो वीडियो, ठीक है। तो ये थे टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन आज के दिन से। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर कीजिए। एक बार फिर से मैं रिमाइंड करा दूं, दो दिनों की ऑफर में आज आखिरी दिन है। जीएस सफलता बैच मात्र दो सौ निन्यानवे में आप प्राप्त कर सकते हो। कल बहुत सारे लोगों ने इसका लाभ उठाया, आप भी इसका उठाइए। और संकल्प बैच जो है करंट अफेयर जिनको तैयार करना है सीरियसली, वो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। जबरदस्त बैच हो रहा है, इसमें क्लासेस बहुत तगड़ी आ रही हैं और अर्जुन बैच में भी क्लासेस जबरदस्त चल रही हैं, तो आप दोनों बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। कल मैंने पूछा था आपसे कि पोषण अभियान कहाँ शुरू किया भारत ने, तो भारत सरकार ने राजस्थान में शुरू किया। जमैका की राजधानी पूछी थी मैंने, तो किंगस्टन होती है इसकी राजधानी। आज आपको क्या बताना है, किस देश के साथ असम राज्य अपनी सीमा नहीं शेयर करता है? बताइए, सीमा शेयर करता है किस देश के साथ, ये आपको बताना है। बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार या दोनों या तीनों। अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस कब मनाया जाता है, ये भी आप बताइए। दोनों ही क्वेश्चंस के बारे में जो भी पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना। मैं मिलूंगा साथियों अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।